ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. thane अपराध शाखा ने लिफ्ट की कंट्रोल ड्राइव चोरी करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। अपराध शाखा ने इन दोनों के पास से उनतालीस लिफ्ट कंट्रोल ड्राइव बरामद की है, जिसकी कीमत सात लाख अस्सी हज़ार रुपये बताई जा रही है। ये लोग अंबरनाथ, कल्याण, डोंबिवली, thane के इलाकों में बिल्डिंगों की लिफ्ट में चोरी करते थे। पुलिस उपायुक्त देवराज ने बताया कि लिफ्ट कंट्रोल ड्राइव की चोरी की घटना बढ़ते ही जा रही थी। लिफ्ट बंद होने की वजह से वरिष्ठों को तकलीफ भी होती थी। अपराध शाखा उल्हासनगर यूनिट को अंबरनाथ पश्चिम में फॉरेस्ट नाका इलाके में लिफ्ट कंट्रोल ड्राइव चोरी करने वाले व्यक्ति के रहने की सूचना मिली थी, जिसके बाद घेराबंदी कर
डोंबिवली इस एरिया के अंदर जो लिफ्ट थे, लिफ्ट के ऊपर जो पैनल रहता था वो पैनल की कुछ वारदातें सामने आई थी, कुछ क्राइम रजिस्टर हुआ था। तो हमने हमारे टीम जो यूनिट चार के हमारे तरडे साहब है, भोसले साहब के मार्गदर्शन के नीचे हमारे लोग काम कर रहे थे। उसमें मनोहर पाटिल है, शरद है और हमारे जितने भी कर्मचारी वहाँ पे लगे हुए थे। हम छः महीने से उसके ऊपर काम कर रहे थे, तो हमने काफ़ी उसके ऊपर मेहनत लिया हमारे टीम ने पूरा। तो हमको कई जगह पे सी सी टी वी में कुछ तस्वीरें मिली। उस तस्वीरों को हमने इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से हमने एक आदमी को धर दबोचा और उसको हिरासत में लेने के बाद हमें पता चला कि उसने ये क्राइम को अंजाम दिया है। तो हमने उसको पूछने के बाद उसने हमें बताया कि कम से कम मैंने थर्टी एट ऐसे पैनल चोरा है और जो जिसको ये बेचता था उसको भी हमने हिरासत में लिया है। करीब कर वो कर आठ लाख के आसपास इसका ये मुद्देमाल की जो वैल्यू है वो आठ लाख के आसपास है। लेकिन वो जो सेकंड हैंड बेचता था वो करीब तीस हज़ार चालीस हज़ार में बेचता था, लेकिन इसकी ओरिजिनल प्राइस जो है ये नब्बे हज़ार रुपये।
कितने आरोपी हैं सर?
अभी तो हमने दो आरोपी को इसमें अरेस्ट किया।
आरोपी का सर बैकग्राउंड क्या है?
उन्होंने ये इलेक्ट्रिशियन का काम करता था, पहले कंपनी में काम करता था, उसने ये कंपनी छोड़ दिया था और उसके बाद ये काम ये चोरी के काम ये करने लगा।
पुलिस ने एक आरोपी विकास नरेंद्र तिवारी तेईस वर्षीय को गिरफ्तार किया। उससे मिली जानकारी पर लिफ्ट का पार्ट खरीदी करने वाला एक व्यक्ति और भी गिरफ्तार किया गया है। दोनों के पास से चोरी की गई उनतालीस लिफ्ट के कंट्रोल ड्राइव बरामद की गई है। साथ में ही विकास तिवारी से उल्हासनगर से चोरी हुई मैस्ट्रो मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। आगे अपराध शाखा इस मामले की जांच कर रही है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.